कोई राष्ट्र रिसोर्स कैप्चरिंग कर रहा होता है ना तो उसको संसार के बारे में कुछ नहीं पता होता। अफ्रीकन लोगों से पूछो कि वर्ल्ड में क्या चल रहा है, डॉलर कहाँ गया तुम्हारा, तुम्हारी कंपनियों को ब्रिटिश पेट्रोलियम ने निन्यानवे निन्यानवे डॉलर में लीज में करा लिया, उन बेचारों को कुछ नहीं पता, बोले निन्यानवे डॉलर तो दोगे ना, उनके तेल के कुएँ, ये अंगोला जो लिखा हुआ था ना, अंगोला की जिस दिन कहानी पढ़ोगे रोने लगोगे। इनके जमीन के नीचे तेल है, इनके पास पैसा नहीं कि उस तेल को निकाल सके, निन्यानवे रुपए में लीज, निन्यानवे डॉलर में लीज कराई है सौ सालों की, कि सौ साल तक हम यहाँ तेल निकालेंगे निन्यानवे डॉलर में। और बोल रहे थे ये तो बहुत बड़ा पैसा है। उनका शोषण किया, उनका खून चूसा गया है और उन्हें कुछ होश नहीं, क्योंकि उनके लिए जिंदा रहना ही सबसे बड़ी चुनौती है। उनका उनका जिंदा रहना ही सबसे बड़ी चुनौती है कि वो जिंदा रह जाएँ, राइट। तो ऐसे देश में आप विदेश नीति के बारे में बात नहीं करेंगे। विदेश नीति क्या होती है, मैंने आपको पहले बताया था कि इनसाइड रिक्वायरमेंट, पहली क्लास याद है कि जब किसी राष्ट्र की जो इनसाइट होती है, इनसाइट में मैंने आपको बताया था छह तरह की सुरक्षाओं के बारे में, वो पहली क्लास कोर है। मैंने आपको बताया था किसी राष्ट्र को छह सुरक्षाओं का सामना करना पड़ता है, जिसमें पहला होता है नेशनल सिक्योरिटी, कोई कंप्रोमाइज नहीं, राष्ट्रीय सुरक्षा से कोई समझौता नहीं। दूसरा मैंने बताया था इंटरनल सिक्योरिटी, आंतरिक सुरक्षा। तीसरी अब भारत के लिए एनर्जी सिक्योरिटी, ऊर्जा सुरक्षा, जिसके बारे में कल मैं चीन के मलक्का डायलेमा की बात कर रहा था। वो मुझसे, हमसे लड़ता ही इसी बात पे है, उसको लगता है कि भारत जब चाहे तब मलक्का संशय पे उसका गला दबा देगा, एनर्जी सिक्योरिटी रोक देगा, क्योंकि जब कोई राष्ट्र प्रगति करता है तो उसको किस चीज की जरूरत होती है, एनर्जी की। उसके बाद आ गई फूड सिक्योरिटी, जो कभी हमारे 1965 से पहले हमारे लिए टॉप पर ये थी फूड सिक्योरिटी। इसके बाद लिवलीहुड सिक्योरिटी, आजीविका सुरक्षा, ये रोजगार, स्वरोजगार, एंटरप्रेन्योरशिप। और इसके बाद एक नई चीज आ गई है, कितने पहले पढ़ाया था, तब ये पहाड़ दरक नहीं रहे थे, तब ये कालका शिमला रेलवे हवा में नहीं थी, समझ रहे हो, वो हेरिटेज थी, कितने सालों से अपनी जगह थी, कुछ समय के अंदर हमने उसको, हमारे पहाड़ इकोसिस्टम डिस्टरबेंस का सामना कर रहे हैं। ये जो हमने खूब सड़कें बनाई, हमने खूब टूरिज्म को बढ़ावा दिया, वो जो पत्थर दरक गए ना बेस, वो है वो जो हमें प्रकृति वापस कर रही है, वो थोक के भाव में लेके जा रही है। तो अगला हमारा कंसर्न क्या है, एनवायरमेंट। जैसे अभी आज ही खबर आई थी, मैंने बहुत पहले क्लास में जब ज्योग्राफी पढ़ा था बता दिया था कि आने वाले समय में मेरे एक पुराने स्टूडेंट ने आज मुझे भेजा है, मैंने पढ़ाया था कि जो आज हमारा रेगिस्तान है वो आने वाले टाइम में हरियाली हो जाए, क्योंकि हमारा पूरा पैटर्न बदल रहा है। और आज ही खबर आज ही आई है, आज ही एक न्यूज आई है कि रेगिस्तान आने वाले समय में थार का डेजर्ट क्या हो जाएगा, हरा भरा हो जाएगा, क्योंकि जो दक्षिणी पश्चिमी मानसून जो मैं बचपन से पढ़ाया जा रहा है वो पैटर्न चेंज करके अब वो अरब सागर से एंटर कर रहा है। अभी भी अगर तुम लोग चले जाओगे तो अभी तुम देखोगे गुजरात राजस्थान में बारिश हुई है, लेकिन पूर्वी उत्तर प्रदेश जो गोरखपुर, गोंडा, बस्ती, सिद्धार्थनगर से लेकर नेपाल की तराई तक बारिश नहीं है।
बारिश नहीं है, जो कि सबसे ज्यादा बारिश प्राप्त करने वाला क्षेत्र था, पूरा का पूरा सिस्टम चेंज हो गया है। तो अगली जो सोचो वो चावल का क्षेत्र है, चावल को क्या चाहिए होता? पानी। अब वहां पे खेत में धान बो दिया गया, पानी गायब है, और ये चावल रीजन है। और जो मोटे अनाज का रीजन था, जो ज्वार, बाजरा, मक्का, रागी, ये राज, जो पूरा गुजरात, राजस्थान, सौराष्ट्र की बेल्ट है, वो यही तो है। और उसको जब एबेंडेंट पानी मिल जाएगा तो रागी, बाजरा ये पानी जैसे पाएंगे खत्म हो जाएंगे। तो उधर भी मुश्किल, इधर भी मुश्किल। है गमे जिंदगी मुझको दे मशवरा, फिर तो हमारा मामला खराब हो गया। तो ये जो चीज है ये बड़ी खतरनाक हो जाए। तो तुम सबसे बच जाओगे, प्रकृति से कहां बचोगे? क्लाइमेटिक चेंजेस। तो अब किसी भी राष्ट्र के सामने ये सबसे बड़ी जो है वो दिक्कत। कल आपने देखा जर्मनी में फ्रैंकफर्ट का पूरा एयरपोर्ट डूब गया, कोई नहीं बच रहा इससे। जहां बर्फ गिर रही, इतनी बर्फ, बेहिसाब बर्फ गिर रही कि मकान के मकान दब जा रहे हैं। जहां बारिश हो रही इतनी भयानक, जर्मनी जैसा विकसित राष्ट्र अपने एयरपोर्ट को नहीं बचा पाया, पूरा का पूरा डूब गया। ये हालत है। तो ये हमारे लिए छठा सबसे बड़ा दुश्मन बन के आ रहा है। तो ये छह ऐसी चीजें हैं जिससे राष्ट्र कभी भी समझौता नहीं कर सकता। तो ये जो छह चीजें जो हैं वो छह जरूरतें हैं। अब मान लो मेरा फूड सिक्योरिटी डिस्टर्ब हो जाएगी, क्योंकि जो हमारा चावल का कटोरा है वहां बारिश नहीं हुई, जो हमारे मोटे अनाज का कटोरा है वो डूब गया, तो अब मेरे पास अन्न की कमी होगी। मैं अपने राष्ट्र की सुरक्षा के लिए मैं कहीं ना कहीं तो निकलूंगा चावल खरीदने के लिए। अभी आपने भारत ने कल क्या किया, जो नॉन बासमती राइस है उसके एक्सपोर्ट पे बैन लगा दिया। कल की खबर है ये। नहीं, बासमती पे बैन लगता है, नॉन बासमती पे नहीं लगता है हमारे यहाँ। इससे पहले सिर्फ दो बार ऐसा लगा है बैन। लेकिन चावल की खेती बर्बाद होने वाली है और जो जिन्स यानी कि जो हमारे अनाज चावल की कीमत है पंद्रह परसेंट तक बढ़ने वाली है, खाद्य महंगाई। तो अभी से सरकार ने क्या किया, उसके एक्सपोर्ट पे बैन लगा दिया। पढ़ा होगा आप लोगों ने। तो इसका सीधा सा मतलब है कि यह संकट हमारे सामने। अब जो विदेश नीति होती है वो हमारी आंतरिक जरूरतों का रिफ्लेक्शन होती है। भाई मुझे अपनी सीमा की सुरक्षा करनी है तो मैं इसराइल से जाके मिलूंगा ना, मैं अमेरिका से मिलूंगा, रशिया से मिलूंगा। तो अभी तक क्या था, यह माना जाता था कि जो फॉरेन पॉलिसी है वो बहुत सोफिस्टिकेटेड लोगों की पॉलिसी है, वो सिर्फ बहुत पढ़े लिखे अंग्रेजी बोलने वाले या इंडियन फॉरेन सर्विसेज के जो लोग हैं या विदेश मंत्री केवल इसके बारे में बात करेंगे। बट एस जयशंकर सर की जो आने वाले समय में बहुत बड़ी उपलब्धियां देखी जाएगी वो ये होगा कि विदेश नीति को हमारे प्रधानमंत्री और विदेश मंत्री ने जो सबसे बड़ा काम किया है, विदेश नीति को जो फॉरेन पॉलिसी है उसको लोक जनमानस, जनमानस का मतलब लोगों के बातचीत की शैली में आ जाने का ये काम किया। और वर्ड यूज किया वैश्विक कूटनीति, वैश्विक विदेश नीति नहीं। हम छोड़ चुके हैं विदेश नीति को बहुत पहले, बहुत हो गया, हमने बहुत कबूतर उड़ा लिए, हमें पता चल चुका है कि ये मल्टीपोलर वर्ल्ड है, यहां ना कोई दोस्त है और ना कोई दुश्मन है।
तो हमें कूटनीति के बारे में अब सोचो कि इस जनमानस शब्द का क्या मतलब, what is the meaning of जनमानस। अंग्रेज तो हमारे यहाँ पहले भी थे। गांधी का सबसे बड़ा योगदान क्या था? सबको यह बताना कि आजादी क्या है, हमारा शोषण कौन कर रहा है, हमारा पूरे राष्ट्र का सबसे पहला दुश्मन कौन है। तो जब सबको यह समझ में आया कि यार ये अंग्रेज जो है हमें कुछ बनाने नहीं आए हैं, ये हमारा शोषण करने के लिए आए, हमें एक्सप्लॉइट करने के लिए आए हैं, तो सभी लोगों ने आजादी के महत्व को समझाया। और जब समझा तो किसी ने अपनी नौकरी छोड़ दी, किसी ने जो है वो जेल में चला गया, किसी ने अपने प्राण बलिदान कर दिए। सबको एक ही चीज चाहिए थी, वो क्या चाहिए थी? आजादी। तो जब किसी राष्ट्र की चेतना में, जब किसी राष्ट्र के कन्वर्सेशन में, जब चाय की दुकानों में विदेश नीति के बारे में बात होने लगी, तो इसका मतलब समझ जाना कि अब लोग ग्लोबल सिटीजन बनने के लिए तैयार हो चुके। क्लियर है कॉन्सेप्ट? तो इनकी जो सबसे बड़ी उपलब्धि है वो यही है कि इन्होंने जो अपने तरीकों से, अपने लेक्चर से, अपने भाषण से, अपनी राइटिंग से, अपने बुक से, द इंडिया वे आज की मोस्ट सेलिंग बुक है जो मैं तुम लोगों को पढ़ा रहा हूं, one of the most selling book है। किसी भी किताब की दुकान पे चले जाओ सबसे पहले तुम्हें ये मिलेगी। अमेजन पे इसकी रेटिंग बहुत हाई है। तो इसके माध्यम से उन्होंने जो विदेश नीति है, जो भारत की जरूरतें हैं, उसको जनमानस का केंद्र बना दिया। हाईलाइट में रहते हैं हमेशा, ये हाईलाइट में रहते। कई लोगों में ये कहने लगा कि भारत के अगले प्रधानमंत्री हो सकते हैं, ये चर्चा होने लगी है। बुक्स लिखते हैं, आर्टिकल सोशल मीडिया पे चले जाते हैं, पॉडकास्ट में चले जाते हैं। अभी आपने देखा एक जाने माने पॉडकास्ट में भी चले गए, जबकि जनरली मैंने किसी विदेश मंत्री को किसी प्राइवेट पॉडकास्ट में बैठते हुए नहीं देखा है, क्योंकि इनको सोशल मीडिया की पावर पता है, इनको पता है कि हमारा यूथ उसको देखता है और हमारे यूथ को लिटरेट किया जाना है कि भारत की विदेश नीति क्या है, ताकि वो इस पर गर्व करे, उस पर कंट्रीब्यूशन कर सके, उसको समझ में आए कि हमारे लिए क्या अपॉर्चुनिटीज आने वाली हैं। और जब उसको ये बात पता चल जाएगी तो वो उसके लिए खुद को तैयार कर पाएगा। क्लियर है? तो ये इसका सबसे और एक बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है, अंतरराष्ट्रीय कूटनीति का स्वर्णिम युग। कूटनीति वर्ड बार बार स्ट्रेटजी वर्ड यूज कर रहे हैं, फॉरेन पॉलिसी वर्ड हम यूज नहीं कर रहे क्योंकि वो हमारा ढांचा है, लेकिन वर्किंग क्या है वो कूटनीति है। और कह रहे हैं कि बेस्ट टाइम है हमारा, स्वर्णिम युग का मतलब गोल्डन एरा है, जहां सब कुछ किसके पक्ष में जाता दिखाई पड़ रहा है, भारत के पक्ष में। अब भारत बैठा विदेश नीति में भारत इंतजार करेगा। भारत तो कहता है कि no first use policy, neighbours first policy, कि हमारा पड़ोसी सबसे पहले, हम बाद में हैं, हथियार हमारे हैं लेकिन हम इस्तेमाल नहीं करेंगे। न्यूक्लियर डिटरेंट की बात करता है, न्यूक्लियर प्रोलिफिकेशंस की बात करता है, मतलब वो सब किनारे कर दो। अभी दुनिया बिल्कुल तेजी से बदल रही है, कोई आज सुपर पावर नहीं है, तो आपको आगे बढ़ना पड़ेगा अपॉर्चुनिटीज को लेने के लिए। आपको इस बात की चिंता नहीं करनी पड़ेगी कि यूक्रेन को हम जी ट्वेंटी में बुलाएं कि ना बुलाएं। आप देखा पढ़ा, ये छोटी मोटी बात नहीं है।
आज हमें इससे मतलब नहीं कि नाटो उसके साथ बैठा हुआ है यूक्रेन के साथ। आज हम डिसाइड कर रहे हैं हम किसको बुलाएँगे और किसको नहीं। हम निकल चुके हैं उस अतीत के साये से कि कहीं वो भैया बुरा ना मान जाए, कहीं भाभी बुरा ना मान जाए, ये हो गया हमारा, बहुत गया। हम क्या चाहते हैं, हम दुनिया को बताना चाहते हैं। अमेरिका कह रहा है कि नहीं आप यूक्रेन का साथ दीजिए, बोले हम दे रहे हैं, हम बिल्कुल, हम पूरा, हाँ भाई बेटा टेंशन ना लो, हमसे पूछ के थोड़ा लड़े थे, अब लड़े तो लेकिन हम तुम्हारा आत्मिक साथ है, लेकिन रशिया से हम तेल खरीदेंगे क्योंकि लड़ाई तुम्हारी है, हमसे उससे क्या लेना देना, हम अपनी एनर्जी सिक्योरिटी लेके चले। पता चला तुम्हारी लड़ाई में हम सिद्धांतिक रूप से बैठ जाएँ। हमारे देश में बहुत से लोग हैं, भारत को यूक्रेन का साथ देना चाहिए, क्यों साथ देना चाहिए, क्यों साथ देना चाहिए? हम जाएँ लड़ जाएँ, हम भी घुस जाएँ। जिसने कहा था युद्ध करो, नाटो ने कहा था, अमेरिका ने कहा था लड़ो यार हम पैसा तुम्हें दे रहे हैं, बाद में सब चिंदी चोरी चले बोले चंदा लगाओ, हाँ यूक्रेन लड़ रहा है, पैसा चाहिए, कितना देंगे? अरे यार है ही नहीं हमारे पास तो यार, वो कल कोई लेके चला गया, तो चिल्लर जोड़ जोड़ के पैसा दे रहा है उस बेचारे को, और वो इस चक्कर में लड़ गया जेलेंस्की, वो रशिया से लड़ गया, उसको आगे से बढ़ाया, बोले जाओ यार तुम लोग लड़ो, तुम लड़ो, हम तुम्हारे साथ, हम तुम्हें पैसा देंगे, हथियार देंगे। वो इस चक्कर में लड़ गया। पढ़ना कभी यूक्रेन की स्टोरी। और जैसे वो आगे बढ़ गया, बोले यार पैसा था तो, लेकिन मुझे लग रहा है कोई ले गया, उसको देने से मना, अब वो जाए तो कहाँ जाए? आप देखो कितना खूबसूरत शहर था, कितना खूबसूरत सा देश था यूक्रेन, रोज इधर बम उधर बम, ये होता है, फंसा ले उसको। तो वो चाह रहे भारत भी फंसे। तो भारत में अब हम उस डायलमा से निकल गए, हम कह रहे हैं हमारे जो सही हम करेंगे। हमने कहा ना जेलेंस्की ने हमसे पूछ के थोड़े लड़ा था, कि हमसे पूछा होता, फोन किया होता, बोले हम आ, लड़े, तो हमने कहा होता लड़ो, तो हमारी गलती थी, लड़े तुम बेटा अपने मन से, और जब सुलझाने की बात आ रही है तो तुम हमसे कह रहे हो तुम सुलझाओ, अच्छा हम बुरे बन जाएँ। तो हमें जहाँ लग रहा है कि हमारे लिए जो जरूरी है हम वो करेंगे, हम वो करेंगे। और यही एक संप्रभु राष्ट्र यानी सोवरेन कंट्री की पहचान होती है। चलिए, तुम लोग रोकते रोकते नहीं हो यार, हाँ इतना टाइम हो जाता है, हाँ।